अम्रीका के राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प भारत की आत्रा पर आ रहे है। भारत और अम्रीका के सामरिक संबंध है, युकोड़े महत पूर्ण, साजेदारी है, स्ट्रेटिक पार्टनर्शिप है। भारती राष्ट्री कॉंग्रेस इस पार्टनर्शिप का और भारत अम्रीका के संबंधों के महत पूर्ण को समझती भी है, और इसका समर्थन करती है, जो हमारे रिष्टे अम्रीका के साथ है। इसलिए अम्रीका के राष्ट्रपती की भारत की यात्रा दोनों देशों के लिए महत पूर्ण है। जाहे वो हमारा रक्षा के क्षेतर में, आर्थिक क्षेतर में, परमानू उर्जा क्षेतर में, अंतरिक्ष, कृशी और टेखनालोजी के क्षेतर में, साजेदारी और सहयोग। हमारी ऐसी सोच है कि इस स्यात्रा का जो भी नतीजे हो, वो सकारात्मक होने चाहिए, दिखने चाहिए, तब ही हम कह सकते हैं, कि ये एक काम्याब दौरा रहा, अमरीका के राष्ट्रपती का भारत के दृष्टिकोर से, अभी हाल में कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं, जिनकी परचाई दोनों देशों के संबंदों पर है, अमरीका ने भारत के साथ ये महतुपूर्ण पार्टनर्शिप के होते हुए भी, जी एस पी को खतम कर दिया, जनरल सिस्टम आफ प्रेफरेंसेज, इससे भारत की में बनी हुई चीजे हैं, हमारे यहां के जो अमरीका के बाजार में जो एक अफसर मिलता था जाने का कम टेरिफस पर वो खतम कर दिया, अमरीका ने भारत को एक तरक्षी नुमादेश डेविलिप्ट कंट्री गोशित कर दिया, इससे भारत उन देशों की पंक्ती में शामिल हो गया, जिनके खिलाफ अमरीका कभी भी, कभी भी, काउंटर विलिंग मर्शर्ज जो है, ट्रेड पर ब्यापार पर लागू कर सकता, इसका ये, शायद लोगों ने इसको सही रूप में समझा नहीं के इसके माइने क्या है, साथ में जो भी अमरीका के और चीन के संबंद अच्छे और बुरे जैस नेगेटिव कमेंट करते हैं या जीन पर तो भारत को उसके साथ जोग देते हैं, और अमरीका के राश्ट्रपती ने भी भारत में आने से पहले ऐसी बात कही है, कि बहुत प्रसंद नहीं रहे जिस तरह से भारत के साथ उनके संबंद हैं, तो जो आर्थिक शेत्र में, आर हम सोचते हैं कि ये रिश्टा केवल्ड खरीद फरोक्त का नहीं हो सकता, पर जाहिर है कि भारत जैसा सरकार ने कहा है, एक बड़ा ओर्डर हेलिकॉप्टर्स की खरीद का करेगा, हमको उस पे कोई आपक्ती नहीं है, पर बुनियादी बात है, कि जॉइन्ट रिसर्च होना चाहिए, रक्षा के क्षेत्र में, डिफेंस के क्षेत्र में, जो नए सिस्टम्स हैं, उसको दोनों देश इकठा बनाए, और जॉइन्ट प्रोड़क्शन उसकी हो, और ये जो यात्रा है, उसमें तीन चीजों को ध्यान रखना बहुत जरूर ही है, एक दो राश्टर की संप्रभुता, आतम सम्मान और राश्टर हित्थ, और ऐसे दोरे में गंभीरता और गहराई देखनी चाहिए, ये केवल एक फोटो अपॉर्चिनिटी और पियार एक्सरसाइज नहीं होने चाहिए, हम ऐसी उमीद करते हैं कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के और डॉनल्ड ट्रम्प जी के संबंद बहुत अच्छे हैं, मितरता है, और जैसे डॉनल्ड ट्रम्प ने स्वेम कहा है, कि प्रधान मंतरी ने उनको आश्वस्त किया है, कि पचास से सतर लाख लोग वहां पे स्वागत के लिए होंगे, यह अमरीका के राष्ट्रपती का बियान है, जो पब्लिक डॉमेन में है, और इसलिए इस पे हमको कुछ कहना नहीं, तो हम यह उमीद करते हैं, जब इतने अच्छे संबंद हैं, और इतना ऐसा अभूत पूर्व स्वागत हो रहा है, जो किसी राष्ट्र द्यक्ष का कभी भारत ने नहीं किया, इसलिए जो हमारे कुछ पेंडिंग इशूस हैं देश के, पहला H-1B वीजास, उसका समधान निकाल लें, ताकि उसमें कोई कटौती ना हो, मैं आपको एकवन बताना चाहता हूँ, कि डिवेलप्ट कंट्री भारत को कहने के बाद, जो एज डिवेलपिंग कंट्री हिंदोस्तान के आई टी प्रोफेशनल्स को मिलता था, उसमें भारी कटौती होगी, एक बहुत बड़ा फरक है, प्रगती शील देशों में और तरक वो सोशल सेक्यूरिटी कॉंट्रीबूशन देते हैं, जो बिलियन्स डॉलर्स में जाती है, वो रिफंड नहीं मिलता, वीजा की मेहाद इतनी होती है कि इससे पहले उनका रिफंड का दावा बने, उनको वापिस आना पड़ता है, तो प्रधान मंतरी अमरीका बड़ा समर देश है, अमीर देश है, हमारे प्रोफेशनल्स का जो सोशल सेक्यूरिटी कॉंट्रीबूशन है, उसको वापिस करवा दें, और जी एस पी को रिस्टोर करा दें, अगर हम ऐसा नहीं कर पाएंगे, तो इसका कोई बड़ा अच्छा आउटकम भारत के लिए शायद ना हू एहमदाबाद में बड़ी तैयारी है, एक बड़े जशन की मोठेरा स्टेडियम में, जिसको आनन फानन उसको पूरा किया गया, लीपा पोची की गई, सजाया गया, वास्तविक्ता को ढखा गया, गरीब का अपमान हो रहा है, दिवार बना कर उसको ढखा जा रहा है, देख रहा है, यह सरकार की अपनी विचारदारा, उनकी सोच है, उनकी मानसिक्ता है, भारत की सरकार की और गुजरात की सरकार की, हमको इस पर एक चीज़ जरूर कहनी है, महात्मा गांदी के डिर सो साल भारत वर्ष बना रहा है, यह जो हो रहा है, महात्मा गांदी तो जारी थे और द्रिद्र को नाराण की द्रिद्र नाराण का संबान करते थे ये उससे कहीं न कहीं विरोधा भास है जो सामने प्रकट होता है ये महत्मा गांदी का संबान करना नहीं होगा क्योंकि अमरीका के राष्ट्र पती बड़े इसको जिम्मेवारी से कहूंगा उनकी और सोच महत्मा गांदी की सादगी से और हिंसा से कहीं मेल नहीं रखती अगर इसके बाद कोई परिवर्तन हो जा हम नहीं कह सकते हैं पर सरकार ने कल एक ऐसी बात कही है जो चौंकाने वाली है अगर हमने सही सुना भारत सरकार की तरफ से कल ये दावा किया गया है कि जितना ये सारा प्रबंदन हो रहा है वो एक नागरिक अभिनंदन समिती कर रही है क्या अमरीका के राष्ट्रपती एहमदाबाद किसी नागरिक अभिनंदन समिती के निमंतरन पर जा रहे है ये समिती कौन सी है कब बनी इसका registration कब हुआ पंजी करन कब हुआ इसके पास इतना पैसा कहा से आ गया पास्ट्रिक्ता ये है कि सब पैसा सरकार का है भारत की सरकार का और गुजरात की सरकार का और गुजरात की सरकार नहीं जितनी भी वहां पर अप्रूवल्स हैं जो भी मोटेरा स्टेडियम लिया गया है जो भी सारी की सारी रास्ते में जो पूरे भारत के 28 राज्यों के कलकार आकर अपना गुनर का प्रदर्शन करेंगे, पूरे देश से आ रहा है, तो इतु कोई अभी नंदन समीति के तो बसके बाहर है, दो दिन के अंदर पूरे इंदोस्तान को कड़ा करते, वो नहीं है, तो वो सारे की सार का प्रशासन है, पुलिस का प्रशासन है, और एहमदाबाद म्यूस्पल कॉर्पोरेशन को विशेश ग्रांट भी दी गई है, हमको इस बातों पर आपती नहीं है, पर सरकार को जूट नहीं बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए, आप कर रहे हैं, तो पूरा स्छाती ठोक क मोदी जी को कहना चाहिए, कि मेरे दोस्त आ रहे हैं, मैं इतना बड़ा प्रबंद कर रहा हूँ, नमस्ते ट्रम्प का, ये कोई रातो रात एक नकली कालपनिक समिती बना दो, ये उचित नहीं है, पाकंड है, इस सरकार को परहेज करना चाहिए, अच्छी बात नहीं है, हम हमारे यहां लाक दो लाक आदमी एकठा होना स्वाभाविक होता है, अभी तो एहमदाबाद की आबादी बहुत बढ़ चुकी है, 1930 में, यानि कि आज से 90 साल पहले, जब राश्ट्रपितर महात्मा गांदी दांडी यात्रा के लिए निकले थे, तो एहमदाबाद की अबा राश्ट्मी था, यह कहते हैं, आसिक संख्या है और तत्या है, यह सिर्फ हम बताना चाहते हैं, क्योंकि गांदी जी के डिड़ सो साल मना रहे हैं और एहमदाबाद का जिकर है, दांडी यात्रा भी वहीं से शुरू हुई थी, इसलिए मैंने सोचा कि यह बात आप से कह द हर स्कूल का, चात्र, अध्यापक और करमचारी, पांच घंटे के लिए, तीन घंटे की पूरी यात्रा है, पांच घंटे तक स्कूल के बच्चों भी खड़े रहेंगे, अभी उनका द्रिष्टिकोण है, आंगन वाडी और आशा के सारे जो काम करने वाले लोग हैं, वो भारत के नाद रहेंगे, और हर ब्लॉक से सौ अध्यापक रहेंगे, इसके इलावा, वहां दो सो उन्चास उन्चास ब्लॉक हैं, जो मेरी जानकारी है, आप भी चेक कर सकते हैं इसको, वहां जो भी होर्डिंग्स लगे हैं, कोई अभिनंदन समिती के नहीं हैं, माने प्र प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी के, डॉनल्ड टरम्प के, मिलानिया टरम्प के और विजयरुपानी जी के हैं, मैंने इसको भी पहले इसको कन्फर्म किया है, आने से पहले, एक एक और चित्र रणप जाजी के पास हैं, जो हमारे राष्टे सच्चिव हैं, ये आपको बता देंगे, शेर करेंगे, तो हम यही कहते हैं, कि ये जो त्रयात्रा है, ये कोई वहाँ के राष्ट्रप्ति के चुनाव के प्रचार की एक कड़ी नहीं बनना चाहिए, इसके नतीजे राष्ट्र हित्ळ में होने चाहिए, और ये कहना कि ये कोई वहाँ पे के और हमदाबाद के लोग स्वयम कर रहे हैं जैसा मैंने कहा नहीं सच नहीं है क्योंकि वहां तमाम विपक्ष को विपक्ष के नेता को और विधायकों को इससे बाहर रखा गया यह भी मैंने इसका पुष्टी करन स्वयम किया है बात करके नेता प्रतिपक्ष और दूसरे व लिजम्रास लिएब किके। मैं था पाते टाराइकपन आपस आपटनरशी लिजब अपरनसी एकशिपर शप्बवा है प्सकिला का नी efecto नी हमõesके ईंगम कर्निते लुग हैं इस नेक सतरी लिए उद बुपर्शीन लिए बिर इजए्टिक व्काटन कंगरीं हैं इंकुभ्य तुर्ड अडियो गुर्म इस्हान टिदेट चेडियर साथनिस, रिटाले ट्री उप्रोब्स. आजिए से प्रम मिनिस्टर। यहोग़ रिफस्ट प्राइब देफ्सित था थापराशिवारी था दिए निजिए इन दिती अजिए निजिए अजिए भीज़ अप्राशनि है then only it can be termed a success from the Indian perspective. There have been recent developments which have cast a shadow. These developments are negative from our perspective. United States of America and President Trump, they have withdrawn the GSP benefit to the Indian products, Indian produce and Indian exports as a general system of preferences. U.S. has also, before the visit, declared India a developed country. Thereby equating India with rich countries, including China, whereas China's per capita income is five times that of India, and their GDP is five times that of India. So India, with a per capita income of $2,000 per annum, cannot be declared a developed country, because as a developed country, the fallout should be known. And the fallout is that even for our IT professionals, H-1B visas, the number would drastically come down. Now, it is important that this visit reverses what has happened. It also exposes this developed country status. India to United States counter-willing measures. The trade environment is unfavorable. I would say that India's-America's partnership cannot be transactional. Only for India to be a purchaser of U.S. defense equipment, as would happen even during this visit. While not opposed to that, the defense cooperation must include joint research, development, and production of weapon systems by India and America, and the transfer of technology for all such systems to the Republic of India. What Prime Minister and the government must keep in mind is India's sovereignty, India's self-respect, and India's national interest while conducting this visit. Because there have already been many arbitrary decisions which have affected our engagement with our other strategic partners, that's the U.S. sanctions on Russia or on Iran. We are a sovereign country, therefore, we have the right to engage with our other partner countries on our terms. And that independence and space should be there. It's not that if a waiver is given to purchase some systems from Russia, and India, equal amount must be spent by India to purchase systems from the United States. Each relationship should be independent. Each strategic partnership is independent of India's strategic partnership with another country. These are stand-alone relations. There should be gravitas, seriousness, and depth in this visit. We hope, given the special friendship between Prime Minister Narendra Modi and President Donald Trump, this country will hear enhancement of H-1B visas, restoration of the GSP for India, general system of preferences, GSP, which provides preferential market access for Indian produce to America, and also reversing the present decision and recognizing India as a developing country. An agreement on the refund of the social security contributions that are regularly being made by Indian IT professionals over the years, and they run into billions of dollars. These are outstanding issues. This visit should not be reduced to a photo opportunity or a PR exercise. That would devalue the importance of our partnership. That would also not be in India's national interest. We know that there is a big event that has been planned. Festivities and unprecedented arrangements. There is no precedent that we have extended this kind of welcome and celebration to any head of state. The Prime Minister has his own characteristic way of celebrating special occasions, and it is his privilege, his government, and their thinking, and also the government of Gujarat, which is extending, and rightfully so, all support. Therefore, the government should not engage in any hypocrisy like yesterday's claim. When a question was put whether the opposition there in Gujarat will be also present or invited for the Motera Stadium extrabenzim. The government said that there is a Nagarik Abhinandan Samiti, that is a citizen's reception committee for Trump, Trump Nagarik Abhinandan Samiti, which is making these arrangements. There is no need for the government to tell untruths officially. Because it is common knowledge, and in public domain, that President Trump himself has said that Prime Minister Modi, my friend, has promised me 7 million people in Ahmedabad when I come there. That is good. All the arrangements which have to be made, being made by the Gujarat government, and the Gujarat Ahmedabad Municipal Corporation. The country is also observing and commemorating the 150th anniversary of Mahatma Gandhi. And the venue is Ahmedabad. And there would also be a visit to Sabarmati Ashram. Now what is happening, particularly also the insult to the poor, and this pledge at the cost of state exchequer, militates against the philosophy and value system of the father of the nation, Mahatma Gandhi. That I must say. And as I said earlier, 90 years ago, when Mahatma Gandhi started his walk, the salt Satyagraha, the Dandi Yatra, in a city of 75,000, which included children, women, and infirm, more than 100,000 had come just to walk with him and to see him off. So we are not at all looking at the numbers. This country has people and maybe for the President of America, they are also a country which is very well populated, but this number only India can manage. But it is the government which is doing so, as all the holdings are there, the arrangements, all the approvals, permissions, which are happening, and the quotas that have been given to universities, colleges, schools, to bring in staff, teachers, students, school students, quota per block of 100 teachers. This, what we are saying, this is the government's way, how they want to mobilize the number, we are not getting into there. The reality is that it is not a spontaneous outpouring of the people of Gujarat. Arrangements are being made because the promise given has to be honored, which the Prime Minister, we wish him good luck. But this visit should not become an extension of the U.S. presidential campaign for the Indian Diaspora vote. We do not become active party in the elections in another country. This mistake was made in Texas at the Howdy Modi event, and the Prime Minister ought to be careful. These are setting wrong precedents. We hope that there would be tangible outcomes on substantive issues, and we will hear that in the joint declaration to be made by Prime Minister Modi and President Trump. Thank you. Any questions? I'll take. Let me see, let me see, let me see. Let me, let me, let me, that we have all our leaders of opposition to, she will give us as a city of a decision. ने सुनिया जी भी जब बूए बूए ने ऐसे कोई प्रस्ता हो नहीं है अभी तक कोई ऐसा प्रस्ता हो नहीं है हमने तो नहीं कहा मैंने तो स्वागत किया है हमने तो कहा है Congress what Congress I have said shall I repeat that the Indian National Congress welcomes and supports the strategic partnership with the United States of America but we have every right to talk about the outcomes about the interest of the country its sovereignty its national interest its self-respect we receive heads of states and governments but such a bonanza has never been there it has never happened but we are not opposed whether this is in sync with the value system of Mahatma Gandhi which will happen in Ahmedabad that is what the Prime Minister and the government to see because it is Ahmedabad and Savarmati Ashram that is where you connect with Mahatma Gandhi and 150th anniversary of the father of the nation this is a correct observation to make this is not something which Congress party is manufacturing other thing that whether India should be looking at the outcomes interest of its IT professionals its industry its exporters to demand restoration of the GSP that is market access for the Indian produce and the preferential market access which has been done away with by President Trump is rightful on our part to demand that's national interest that should be restored and India and India India جو भरत को प्रत्मिक्ता थі GSP के तह center हमारे यहां के जो कारखानों में बनी यूई चीजे और धास तोर पे जो हमारे हथकरगा अदियोक की चीजे जाती थी हैनलूम हेनिक्राफ्ट की उनको थोड़ी जो फाइदा मिलता था वो खतम कर दिया गया है और भारत को एक डिवलिप्ट कंट्री कह दिया गया जिसका बहुत बड़ा नुकसान होगा क्योंकि है नहीं अभी डिवलिप्ट कंट्री और साथ में हमारे जो H1B वीजाज हैं हमारे IT सेक्टर के वो कम हो जाएंगे एक हथ्यारों की खरीद तक्सीमित नहीं होना चाहिए राश्टर हित भी सामने रहना चाहिए भरत को बराबरी के दरजे से बात करनी चाहिए हम एक बड़ा देश है अमरीका भी एक बड़ा शक्तिशाली देश है भारत को बड़े भाई और छोटे भाई का रिष्टा स्विकार नहीं करना चाहिए जहां जो देश के राश्टरपती प्रधान मंतरी हमसे मिलना चाहते हैं उस स्वयम संपर कर लेते हैं उस पे हम अपना दिरणय कर लेते हैं अभी कोई प्रस्ताफना हमारे सामने नहीं है नहीं मैं वो नहीं कह रहा पर मुटेरा की जो बड़ा जशन है उसकी सीधी तस्वीरें तो जाएंगी वो तो जाहिर है तो मुदी जी तो वहीं कहा आई थे टेक्सास में उनके प्रचार के लिए अब की बार मैं बोलना नहीं चाहता मुदी जी तो वहीं कहा थे भारत के प्रधान मंतरी को अपने पद की गरिमा और भारत के हित को सामने रखते हुए इस स्यात्रा से सुनिश्चित करना चाहिए कि इसके परिणाम सकारात्मक हो भारत के हित के इससे पता लगता है कि कॉंग्रेस में लोग अपना विचार व्यक्त करते हैं पर कॉंग्रेस का क्या इसमें रिष्टिकोन है वो भारते राष्ट्री कॉंग्रेस की कारेकारणी उसको तैक करती है और यह सारे निरने को अपना ठिश्टिकोन है कि इसके उससे ड्योच तैक की अ अश सु ihr है और कॉंछ robots Solarak औरotयप्र आपक बीदीरा क्रत्य गराम एम येडियर पायद स्थेज़ फिर्फ देडमियर, कि फ्कॉशिते हूआ़ कमरा हूगा चेवले। अजसे ही आचिजितों अदेड सोगिसे ही सयरीट, उर्प पॉण एक वेड़्डेंगभडी हैं have been undertaken when national security demanded so. So we should not, as we have said earlier, I have said it in Parliament, this army belongs to India. It fights under the tricolor. It's neither Modi's army or BJP government's army. What the army does, the nation salutes. It cannot be politically encashed. I don't know. अद्यादेश देखा है, ना मुझे अभी आपने बताया है, इसके बोपाल में उस्प्रिश्टी करण देते हैं, कि वहीं पर सवाल बोना चाहिए. ना तो मेरे पास जानकारी नहीं है. अद्यादेश पर सब्सक्राइश पर सब्सक्राइश नहीं है. पहले वो सब कुछ मिल जाए लोगों को, फिर इस पर चर्चा करेंगे. तब यहलेड़ पर स暴OOO जग एाएश. झाता क्ँपी यहाले सहालेस जाएशा है. पर प्सक्राइश बाएश hypertाnas कि वहीं है. यहाले समया पर सऴशयाओ कि जाएश यह मिल 15 हाएश जचर्सक्ता कि वहालेसे कि वहलेसे कि वहालेसे साएश裤. झाल झाल